सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को जरूर दबा लीजिए। तो यहाँ पे आपको बता देता हूँ, कर्ज माफी के लिए जैसा कि कांग्रेस ने वादा किया था उसके संबंध में एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो अति आवश्यक नोटिस है और यहाँ पे आप देख सकते हो शाखा प्रबंधक सहायक अधिशासी अधिकारी ऋण पर्यवेक्षक the Jalore central cooperative bank limited शाखा, यहाँ पे समस्त शाखा को कहा गया है कि ऋणी सदस्यों की तरफ से दिनांक 30/11/2018 को बकाया रहे ऋणों की सूचना भिजवाने बाबत तो एक बड़ी अपडेट आपके लिए निकल के आ रही है। सूचना मांग ली गई है कि किस किस के ऋण यहाँ पे बकाया है। शीर्ष सहकारी बैंक से प्राप्त पत्रांक आरएससीबी और यहाँ पे उपयुक्त विषयांतर्गत लेख है कि प्रासंगिक पत्र के माध्यम से शीर्ष सहकारी बैंक के द्वारा विभिन्न ऋण मदों अंतर्गत ऋणी सदस्यों की तरफ से दिनांक 30/11/2018 को बकाया ऋण बकाया ऋण में से अवधि पार बकाया की तत्काल सूचना यहाँ पे चाही गई है। बकाया ऋणों के अंतर्गत सूचना अल्पकालीन फसली ऋण, मध्यकालीन कृषि ऋण, मध्यकालीन अकर अकृषि ऋण और अन्य सभी प्रकार के अग्रिम किए गए ऋणों में से दिनांक 30/11/2018 तक ऋणी सदस्यों की तरफ से बकाया की सूचना संकलन प्रारूप में ऋणीवार तैयार करवाई जाकर भिजवाई जावे। साथ ही ऋणीवार तैयार सूचियों के आधार पर संकलित सूचना भी संकलन प्रारूप में यहाँ पे देख सकते हो 30/11/2018 तक ऋणी सदस्यों की तरफ से बकाया की सूचना संकलन प्रारूप पर भिजवाई जाए और ऋणीवार यहाँ पे सूचियां तैयार करने के भी आदेश जारी कर दिए हैं। और ये आप देख सकते हो अलग अलग यहाँ पे फॉर्म है, पचास हजार तक के ऋण बकाया है और पचास हजार से एक लाख के तक के ऋण जो बकाया हैं उनके लिए सूचना है। तो किस प्रकार से आपको इसमें फॉर्म भरना है उसकी जानकारी आपको अगले वीडियो में मिलेगी। तो अगले वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को जरूर दबा लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।